भारत ने कैनेडा के नागरिकों के लिए एक बार फिर यी वीजा सेवा शुरू कर दी है गौर तलब है कि 21 सितंबर को कैनेडा में भारत के लिए वीजा सेवाई मोहाया कराने वारी एजनसी ने परिचालन कारणों से कुछ समय के लिए इस सुविदा को निलंबित कर दिया था BLS International की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि अपरेशन कारणों से ततकाल प्रभाव से कैनेडा में भारतिये वीजा सेवाउं को अगली सूचना तक निलंबित कर दिया गया है हाला कि इसके बाद 26 अक्टूबर से भारत ने कुछ विशेश रेडियों में वीजा सेवाई फिर से शुरू करने की बात कही थी इन में प्रवेश वीजा, बिजनस वीजा, मेडिकल वीजा और कॉन्फरेंस वीजा शामिल था हाला कि अब कैनेडा इनागरिकों के लिए हर तरह के इवीजा आवेदनों की छूट दे दी गई है आपको बता दे कि खालिस्तानी आतंकी हरदीब सिंग निज्जर की हत्या के मामले में कैनेडा के प्रधानमंत्री जस्टिन टूरो के बयान के बाद दोनों देशों के रिष्टों में तनाव पैदा हो गया था रिष्टे अब भी नाजुक मोड पर हैं पहले कैनेडा की तरफ से भारत जाने वाले यात्रियों के लिए ट्रैवल एडवाईजरी जारी की गई इसके बाद भारत ने खालिस्तान समर्थकों के इन खत्रे की मद्दे नजर भारती नागरिकों के लिए भी एडवाईजरी जारी की थी भारत और कैनेडा के रिष्टों पर जमी बर्फ पिघलती हुई नजर आ रही है दरसल भारत ने कैनेडाई नागरिकों के लिए यी वीजा सर्विसेज फिर से शुरू कर दी है समचार एजिंसी एनाई के सूत्रों के हवाले से ऐसी जानकारी मिली है कि पिछले दो महिने से केनेडाई नागरिकों के लिए भारत ने अलेक्ट्रोनिक वीजा सर्विसेज पर रोक लगाया हुई थी ऐसे में एक बार फिर से वीजा सर्विस बहाल होनी के बार्द कैनेडाई नागरिक भारत की यात्रा कर पाएंगे दरसल कैनेडा ने सितंबर में खालस्तानी आतंकी हरदीप सिंग निजजर की हत्या का आरोप भारती एजेंट्स पर लगाया था इस वज़े से दोनों देशों के संबंद काफी खराब हो गए थे कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो ने संसद में कहा था कि कैनेडाई नागरिक निजजर की जूर में बिटिश कॉलंबिया प्रांथ के सरे शहर में गुरुद्वारे के बाहर हुई हत्या को भारती एजेंट्स ने अंजाम दिया था इसके बाद 21 सितंबर को भारत ने कैनेडाई नागरिकों के लिए ई-वीजा सर्विसेस पर रोक लगा दी थी भारत सरकार ने टूडों के आरुपों को सिरे से खारिच कर दिया था भारत ने कैनेडाई प्रधानमंत्रे के आरुपों को बेद्दुका और राजनीती से प्रेरित बताया था नई दिल्ली से ऐसी खबर आई थी कि अगर कैनेडा को सच में लगता है कि निज़ा की हत्या में भारत का हाथ है तो उसे अपने इस दावे को साबित करने के लिए सबूत पेश करने होंगे इस घटना के बाद सही दोनों देशों की संबंध बिगड गए भारत कैनेडा दोनों ने ही अपने अपने देश से कई सारे राजनेकों को जाने को भी कह दिया था आपको बता दे कि सरकार के इस फैसले के बाद कैनेडा के नागरिकों के लिए सभी तरह की वीजा सर्विसेश शुरू कर दी गई है इसमें टूरिस्ट वीजा भी शामिल है इसके लावा एंट्री वीजा, बिजनस वीजा, मेटिकल वीजा और कॉनफेंस वीजा की भी शुरूवात हो चुकी है आपको बता दे कि बहुत से भारतिये कैनेडा में रहते हैं जिन्होंने अब कैनेडा की नागरिक तब ही ले ली है ऐसे में अगर उनके पास OCI कार्ड नहीं है तो उन्हें वीजा लेकर ही भारत आना होता है इसके अलावा धेड सारे कैनेडा नागरिक भी टूरिस्ट वीजा पर भारत आते हैं